सब्सक्राइब कीजिए free Hindi advice चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने के लिए। हमारे देश में वाहन चलाने के मामले में लोगों में जागरूकता का अभाव, ट्रैफिक सेंस की कमी, जल्दबाजी, गलत ड्राइविंग और लापरवाही के चलते लाखों लोग सड़क दुर्घटनाओं में हर साल अपनी जान गंवा देते हैं। ज्यादातर लोग यह जानते हुए भी कि सड़क दुर्घटना में किसी की मृत्यु होने पर उसके परिवार वालों पर क्या बीतती है, अपनी मनमानी की आदत से बाज नहीं आते, जबकि ड्राइविंग में सावधानी रखना कोई ज़्यादा मुश्किल काम भी नहीं है। यदि आप वाहन चलाते समय कुछ छोटी बातों और सावधानियों का ध्यान रखें तो ऐसी दुर्घटनाओं को टाला जा सकता है। इस वीडियो में हम बताएंगे ऐसी ही कुछ बातों के बारे में जिसे अपनाकर आप ड्राइविंग के समय होने वाली दुर्घटनाओं से अपना बचाव आसानी से कर सकते हैं। अपनी पोजीशन को सेट करें। ड्राइविंग के समय कार में बैठकर सबसे पहले अपनी सीट और आपकी हाइट के हिसाब से अपनी पोजीशन को सही तरीके से सेट कर ले। साथ ही लेफ्ट और राइट मिरर और रिवर व्यू मिरर को भी अपनी हाइट और सीट के हिसाब से सेट करें। रिवर व्यू मिरर को सही पोजीशन में रखकर थोड़ा ऊपर की ओर कर दे ताकि आपकी हाइट के अनुसार यह सही पोजीशन में रहे। उसके बाद ड्राइवर विंडो की ओर झुककर लेफ्ट मिरर को सही करें, जिससे कार के पीछे वाले हिस्से की हलचल को आप देख सके। फिर राइट मिरर को भी इसी तरह सेट करें। साथ ही खुद को कंफर्टेबल पोजीशन में रखकर ड्राइविंग शुरू करें। अपना ध्यान सिर्फ ड्राइविंग पर रखें। एक अध्ययन के अनुसार ड्राइविंग के समय मोबाइल पर मैसेज टाइप करने से एक्सीडेंट होने का जोखिम 20 गुना अधिक होता है। साथ ही फ़ोन नंबर डायल करते समय यह जोखिम 4 गुना अधिक होता है। इसलिए कार चलाते समय मोबाइल से बिल्कुल दूर रहे और अपना ध्यान सिर्फ ड्राइविंग पर रखें। अपनी आंखें जिधर देखती है आपका हाथ भी उसी के अनुसार हरकत करता है। इसलिए मोबाइल पर नंबर डायल करना, मैसेज करना, बात करना, इन सभी चीज़ों से परहेज रखें और शांत दिमाग से सड़क पर नज़र रखकर ड्राइविंग करें। ध्यान रखें कि नज़र हटी दुर्घटना घटी। स्टीयरिंग पर हाथों की पोजीशन सही रखें। ड्राइविंग करते समय ध्यान रखें कि आपके हाथ स्टीयरिंग पर बिल्कुल सही और मजबूत पोजीशन में हो, क्योंकि स्टीयरिंग पर अच्छी पकड़ और कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी होता है। कुछ रिसर्च की रिपोर्ट के मुताबिक स्टीयरिंग पर 9 o'clock और 3 o'clock की पोजीशन सबसे सही होती है। फिर भी आप अपनी सुविधा के अनुसार स्टीयरिंग को मजबूती से संभालें ताकि एक्सीडेंट की दशा में आपकी उंगलियां, चेहरे और सीने पर कम से कम नुकसान हो। ड्राइवर सीट को अधिक ऊंची न रखें। किसी दुर्घटना से बचाव के लिए अपनी गाड़ी की सही स्पीड का अनुमान रखना बहुत ज़रूरी होता है। आपके कार के सीट की हाइट का इस पर बहुत प्रभाव होता है। ज़्यादातर ऊंची सीट वाले वाहनों के ड्राइवर जैसे SUV चलाने वाले ड्राइवरों को गाड़ी की स्पीड कम मालूम होती है, जिससे वे अपनी स्पीड को अधिक बढ़ा देते हैं। इसीलिए कार के सीट को हमेशा सही लेवल पर या नीचे रखें ताकि आपको अपनी कार की गति का सही अंदाज़ा आ सके।
गाड़ी को हाई स्पीड में न चलाएं। ध्यान रखें कि अपनी गाड़ी की स्पीड को उतना ही रखें जिसे आप समय पर कंट्रोल कर सके। ज़्यादातर युवा वर्ग कुछ पलों के रोमांच के लिए अपनी गाड़ी को बहुत तेज़ स्पीड में चलाते हैं, जो कि बहुत गलत बात है। ऐसी तेज़ रफ्तार वाहनों के कारण ही होने वाली अधिकतर सड़क दुर्घटनाओं में लोग अपनी जान गंवा देते हैं। इससे आपके साथ सड़क पर चलने वाले अन्य लोगों की जान का भी खतरा होता है। ऐसी गलती न करें। सिग्नल लाइट को इग्नोर न करें। सड़कों पर अचानक होने वाले हादसों का एक बड़ा कारण होता है रेड सिग्नल को जंप करना। ज़्यादातर लोग जल्दबाजी की वजह से ऐसा करते हैं, सिर्फ अपने थोड़े से समय को बचाने के लिए, लेकिन यह आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। साथ ही आप पर ट्रैफिक रूल के अनुसार जुर्माना भी किया जा सकता है। इसलिए कभी भी सिग्नल पर रेड लाइट जंप न करें। सही तरीके से ड्राइविंग करें। ड्राइविंग करते समय अपने वाहन की सही जानकारी न होने, गलत ड्राइविंग करने और अपने वाहन को सही तरीके से न संभाल पाने की वजह से भी कई दुर्घटनाएं होती है। इसलिए पहले अपनी कार के सारे उपकरणों की अच्छी तरह जानकारी लें, जैसे गियर एडजस्टमेंट, ब्रेक, क्लच की सही पोजीशन को समझे, सही स्पीड पर और क्लच के प्रयोग से ही गियर शिफ्ट करें, हाई स्पीड में कम गियर या रिवर्स गियर न लगाए और सही तरीके से सही स्पीड में वह नियम अनुसार ड्राइविंग करें। हेडलाइट्स का सही प्रयोग करें। रात के समय अपनी हेडलाइट्स का सड़कों पर ट्रैफिक के अनुसार सही प्रयोग करें, यानी हेडलाइट्स की अपर और डीपर पोजीशन को ध्यान में रखें। कई बार अपर पोजीशन में सामने वाले वाहन की आंखों पर तेज रोशनी पड़ने से भी दुर्घटनाएं हो जाती है। साथ ही दिनों में भी हेडलाइट को ऑन रखकर चले। कनाडा में किए गए एक अध्ययन के अनुसार दिन में हेडलाइट्स को ऑन रखने से ड्राइविंग के दौरान एक्सीडेंट के जोखिम में 10% तक की कमी हो सकती है। इंडिकेटर का प्रयोग न भूलें। ड्राइविंग करते समय सही इंडिकेटर का और सही समय पर इंडिकेटर का प्रयोग न करने के कारण भी दुर्घटनाओं की आशंका बढ़ जाती है। इसलिए हमेशा इंडिकेटर का सही प्रयोग करें ताकि आपके पीछे और सामने दोनों तरफ से आने वाले वाहनों को आपके मुड़ने या रुकने की सही जानकारी मिल सके। इसे अपनी आदत में शामिल करें। वाहनों से निश्चित दूरी बनाकर चले। कई बार सड़कों पर आपके सामने वाली गाड़ी के अचानक रुक जाने या मुड़ने से आप जल्दबाजी में यदि ब्रेक न लगा पाए तो एक्सीडेंट होने की बहुत संभावना रहती है। इसलिए सड़कों पर हमेशा सामने वाली गाड़ियों से सही दूरी बनाकर चले। साथ ही अगल बगल से गुजरने वाले वाहनों पर भी पूरा ध्यान रखें। ड्राइविंग के समय मोबाइल से दूर रहे। किसी भी वाहन, चाहे वह कार हो या बाइक को चलाते समय मोबाइल फ़ोन का प्रयोग आपके लिए घातक साबित हो सकता है, क्योंकि इससे आपका ध्यान सड़क पर और अपनी स्टीयरिंग पर नहीं रहता, जिसकी वजह से दुर्घटना होती है। यदि मोबाइल फ़ोन का प्रयोग बहुत ज़रूरी हो तो अपनी गाड़ी को सड़क के किनारे खड़ी करके ही मोबाइल का प्रयोग करें, क्योंकि जान है तो जहान है।
अगर आप इस वीडियो और हमारे चैनल के अन्य वीडियो में दी गई जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट freehindiadvice.com पर जरूर विजिट कीजिए, जिसमें वीडियो के साथ साथ टेक्स्ट में भी सब जानकारी उपलब्ध है। इसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, जो 100% फ्री है। Thank you.